सड़क छाप के जैसा बयान दे रहे हैं या वो दिमागी हालत ठीक नहीं है। उसको रांची में अभी तो बिहार में ही खुल चुका है, ठीक है, माननीय मुख्यमंत्री जी पिछली बार कोलवर में उद्घाटन किए हैं पागलखाना का, तो ऐसे लोगों को वहाँ जाने की आवश्यकता है। एक तरफ मारने वाला लोग है, एक तरफ बचाने वाला है। दावा भी किया कि कोई बता दे कि वीआईपी पार्टी से ज़्यादा प्रचार प्रसार किसी पार्टी का हुआ होगा तो उसको पचास लाख रुपए का इनाम देंगे। ये है और ये वीआईपी पार्टी नाव चुनाव चिन्ह है, इस पे तो श्री राम भगवान को हमारे पूर्वज ने पार लगाया। देखिए कि एक तरफ केंद्र के सारे बड़े बड़े नेता को उतार दिए हैं, बड़े बड़े नेता आ रहे हैं, राज्य के सभी नेता को उतार दिए हैं, अस्सी अस्सी को विधायक को उतार दिए, एक तरफ महागठबंधन के 125 विधायक है उसको उतार दिए, सारे मंत्री को उतार दिए। आज बताइए कि अगर दो करोड़ युवा को नौकरी दिए रहते माननीय प्रधानमंत्री जी, तो आज केंद्र के इतने नेता को उतारने की आवश्यकता नहीं है। किसान को आई डबल किए रहते तो आज केंद्र के नेता को यहाँ उतरने की आवश्यकता नहीं है, आसानी से चुनाव जीत जाते। पंद्रह पंद्रह लाख रुपया खाता में देना था, काला धन कम से कम ले आते, पंद्रह लाख रुपया नहीं भी देते तो आज इतना उसको मैदान में उतारने की जरूरी नहीं करता। राज्य सरकार अगर सत्रह साल से अगर विकास कर रहे हैं तो फिर एक सीट के लिए आपके राज्य के 125 विधायक और सभी मंत्री को उतारना पड़ रहा, तो आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से विकास किया है। विधायक को खरीद लिया, बनी हुई सरकार देश में गिरा देते हैं, चालीस चालीस विधायक खरीद लेते हैं। अब कहीं ना कहीं आप ये भारतीय जनता पार्टी को लोकतंत्र पर भरोसा ही नहीं है। जबकि भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष के बारे में क्या बोले, एक तरफ ये लोग ढिंडोरा पीटते हैं कि दुनिया का सबसे बड़ी पार्टी है, देश के सबसे बड़ी पार्टी है और देश में केंद्र में सरकार है। इस पार्टी का, इतना बड़ा पार्टी का एक प्रदेश अध्यक्ष ये रोड छाप के जैसा बयान देते हैं। तो आप बताइए कि एक तरफ वो जनप्रतिनिधि हैं जो अपनी गाड़ी से लोगों को कुचल के भाग जाना, और एक तरफ वो युवा है जो उस चीज़ के लिए उनको इलाज कराएं और उसके लिए उनको विधायक को बोले तो विधायक का कहना था कि हम आपको ठीक कर देंगे। निमंत्रण दे रहे हैं कि आप लोग आइए, माछ भात खाइए। और यहाँ पे हमने जनता के साथ गठबंधन किया है और हमारे प्रत्याशी युवा है, पढ़े लिखे हैं, मीडिया जगत में रहे हैं।
नमस्कार, Muzaffarpur wow देख रहे हैं आप, मेरा नाम ऋतुराज है। देखिए कुढ़नी विधानसभा क्षेत्र में चुनाव है, पाँच तारीख को चुनाव है। हमारे साथ वीआईपी सुप्रीमो मुकेश सहनी जी। सर चुनाव है पाँच तारीख को, क्या कहेंगे?
चुनाव पाँच तारीख का है और मजबूती से हम लोग आप देख रहे हैं कि कुढ़नी विधानसभा में ही हम रुके हुए हैं और मजबूती से अपने प्रत्याशी के प्रति प्रचार प्रसार कर रहे हैं। आज अभी रोड शो है, कई तीन पंचायत का रोड शो है, शाम में माछ भात का भोज है। आप सबको निमंत्रण दे रहे हैं कि आप लोग आइए, माछ भात खाइए। और यहाँ पे हमने जनता के साथ गठबंधन किया है और हमारे प्रत्याशी युवा है, पढ़े लिखे हैं, मीडिया जगत में रहे हैं। उनके नाना जी का एक बड़ा विरासत रहा है, चार चार बार इस क्षेत्र में नेतृत्व कर चुके हैं, विधायक रहे हैं। एक बार तो निर्दलीय नब्बे के समय में, जिस समय में समाजवादी का नारा बुलंदी पे था, उस समय में अपर कास्ट रहने के बावजूद भी निर्दलीय चुनाव जीते। तो ऐसे परिवार से हमने चुनाव लड़ाया है। सिर्फ ढाई साल का चुनाव है, ढाई साल के बाद फिर से चुनाव होना है। तो आज क्षेत्र में जितने भी युवा है, युवा को युवा हमने कैंडिडेट दिया, तो इसमें सभी का मन बना हुआ कि हमारे प्रत्याशी को मजबूती से साथ देंगे। आज तक जितना भी हम पार्टी है, चाहे महागठबंधन हो, एनडीए हो, सबसे ज़्यादा अच्छा आज की तारीख में कैंपेन जो कह सकते हैं प्रचार प्रसार, वो वीआईपी पार्टी का है। मैंने तो कल दावा भी किया कि कोई बता दे कि वीआईपी पार्टी से ज़्यादा प्रचार प्रसार किसी पार्टी का हुआ होगा तो उसको पचास लाख रुपए का इनाम देंगे। आज की तारीख में हम सबसे ऊपर है, बढ़े हुए हैं और मुझे पूरा भरोसा है कि कुढ़नी विधानसभा का जनता, हर जाति वर्ग के लोग, युवा, हर वर्ग के लोग मजबूती से एक नीलाभ के प्रति सोच रखे हैं और हमें हमारे प्रत्याशी को जिताएंगे और मैं उम्मीद करता हूँ। और एक युवा है, भविष्य में उनको मौका मिलेगा तो बहुत ही अच्छा काम करेंगे। सिर्फ ढाई साल के लिए है, अब ढाई साल में अच्छा काम नहीं किया तो हम खुद ही बदल देंगे और फिर जनता तो मालिक ही है। तो इस तरीके से प्रचार चल रहा है और आज भाजपा और महागठबंधन ये दोनों आपस में लड़ रहे हैं कि एक नंबर पे, दो नंबर पे कौन हो गए। एक नंबर में तो वीआईपी पार्टी है और ये वीआईपी पार्टी नाव चुनाव चिन्ह है, इस पे तो श्री राम भगवान को हमारे पूर्वज ने पार लगाया। इस बार नीलाभ जी बैठे हैं तो हम माझी हैं, हम नाव पार करेंगे, उनको पहुंचाएंगे, मंजिल तक पहुंचाएंगे। तो यहाँ पे कोई लड़ाई नहीं है। और आप देखिए कि एक तरफ केंद्र के सारे बड़े बड़े नेता को उतार दिए हैं, बड़े बड़े नेता आ रहे हैं, राज्य के सभी नेता को उतार दिए हैं, अस्सी अस्सी को विधायक को उतार दिए। एक तरफ महागठबंधन के 125 विधायक है उसको उतार दिए, सारे मंत्री को उतार दिए। तो ये लोग आज बताइए कि एक सीट के लिए इतना मेहनत कर रहे हैं। आज बताइए कि अगर दो करोड़ युवा को नौकरी दिए रहते माननीय प्रधानमंत्री जी, तो आज केंद्र के इतने नेता को उतारने की आवश्यकता नहीं है। किसान को आई डबल किए रहते तो आज केंद्र के नेता को यहाँ उतरने की आवश्यकता नहीं है, आसानी से चुनाव जीत जाते। पंद्रह पंद्रह लाख रुपया खाता में देना था, काला धन कम से कम ले आते, पंद्रह लाख रुपया नहीं भी देते तो आज इतना उसको मैदान में उतारने की जरूरी नहीं करता। राज्य सरकार अगर सत्रह साल से अगर विकास कर रहे हैं तो फिर एक सीट के लिए आपके राज्य के 125 विधायक और सभी मंत्री को उतारना पड़ रहा, तो आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से विकास किया है। तो कहीं ना कहीं जनता को मालूम है और जनता वीआईपी पार्टी के पक्ष में है। इन लोग खाली हवा है, कुछ काम नहीं है। एक हमने संघर्ष करके गरीब मछुआरा का बेटा लड़ाई लड़कर एक मुकाम पे आया, चार विधायक बनाया। आपने देखा कि किस तरीके से भाजपा ने उनको लोकतंत्र पे भरोसा ही नहीं था, विधायक को खरीद लिया, बनी हुई सरकार देश में गिरा देते हैं, चालीस चालीस विधायक खरीद लेते हैं। अब बताइए, अब जहाँ पे संविधान हमें बाबा साहब ने बना के दिया कि इस संविधान के दायरे में रहकर देश के नेता हो या जित नागरिक हो, सब इसी के अनुकूल चलना है। और थाना पुलिस बनाया कि भाई कोई क्राइम नहीं करेगा, अगर क्राइम करेगा तो आपको थाना कोर्ट आपको सजा देगा। तो कहीं ना कहीं आप ये भारतीय जनता पार्टी को लोकतंत्र पर भरोसा ही नहीं है। जब जनता मालिक है तो जनता के ऊपर छोड़ना चाहिए। आप अगली बार चुनाव में आते शायद आपके विधायक आपके बन जाएंगे अगर काम कीजिएगा तो। आप डायरेक्ट अगर पैसे से अगर किसी को विधायक खरीदिएगा, बनी हुई सरकार गिराइएगा, तो ये देश के लिए हमारे सही नहीं है। आज आपने वादा किया था दो करोड़ नौकरी देना है, तो दो करोड़ क्या एक करोड़ एक लाख नौकरी आप दिए हैं क्या आप साल में? अगर एक लाख भी अगर नौकरी अगर एक साल में देते तो आपके नौ साल होने के लिए जा रहा नौ लाख केंद्र का नौकरी होता। और अभी हमने पिछले साल आपने स्टेटमेंट दिया था कि छः लाख छियानवे हज़ार नौकरी आपने दिया, तो मतलब।
दो करोड़ कहाँ और एक लाख कहाँ, इतना भी नौकरी आपने नहीं दिया। आपने देखिए सेना में आपने क्या किया, agniveer के तहत आपने चार पाँच साल का नौकरी आप कर दिए। तो ये सब सारे चीज़ें जो है ये कहीं ना कहीं देश के हित में नहीं है। जितने भी सरकारी संस्था है उसको बेचा जा रहा है, प्राइवेट लोगों के हाथ में दिया जा रहा है। आज नौजवान परेशान है, इसलिए आज ऐसे ऐसे पार्टी को पूरी सख्ती लगाना पड़ता है एक सीट पे। तो ये हमारा विकास है, ये उसको जनता के बीच में बतानी चाहिए।
सर, भाजपा के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं वो जो आप लेकर बयानबाजी करते हैं,
देखिए, भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष के बारे में क्या बोले, एक तरफ ये लोग ढिंडोरा पीटते हैं कि दुनिया का सबसे बड़ी पार्टी है, देश के सबसे बड़ी पार्टी है और देश में केंद्र में सरकार है। इस पार्टी का, इतना बड़ा पार्टी का एक प्रदेश अध्यक्ष ये रोड छाप के जैसा बयान देते हैं। अब बताइए कि वो डायरेक्ट अब भाई मैदान में आइए, बातें रखिए, आप एलिगेशन लगाते हैं ये वो खोखा वोखा, आपने गोपालगंज में आपने समर्थन दे दिया तो आपको ये क्या नाम है, आपने बीजेपी से पैसा ले लिया या बीजेपी का बी टीम है, तो भाई ए टीम आप बना लीजिए ना, मेरा आरक्षण लागू कर दीजिए, कल से मैं आपके लिए काम करूंगा। और आप पैसे की बात है तो आप अपने गृह मंत्री अमित शाह जी से पूछ लीजिए कि 2014 में हमने आपको समर्थन दिया तो आपने हमें क्या दिया, 15 में आपको हमने समर्थन दिया तो क्या दिया, 20 में समर्थन दिया तो क्या दिया। तो आप आके प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दीजिए ना, मुकेश सहनी को दिए हैं। तो ये सारे चीज़ें बोलना, ये एक पॉलिटिकल पार्टी और वो भी भाजपा जैसे बड़े पार्टी को आ, नेता को बोलना शोभा नहीं देता। इसलिए हमने कहा वो सड़क छाप है जो सड़क छाप के जैसा बयान दे रहे हैं, या वो दिमागी हालत ठीक नहीं है। उसको रांची में अभी तो बिहार में ही खुल चुका है, ठीक है, माननीय मुख्यमंत्री जी पिछली बार कोलवर में उद्घाटन किए हैं पागलखाना का, तो ऐसे लोगों को वहाँ जाने की आवश्यकता है।
सर, आपके जो प्रत्याशी हैं नीलाभ कुमार, उनसे आप कितना उम्मीद करते हैं?
बहुत ही उम्मीद करते हैं हम, क्या हमारे पूरे क्षेत्र के जनता उम्मीद कर रहे हैं, युवा उम्मीद कर रहे हैं। और 2019 में 20 में जब कोरोना काल आया था उसमें बहुत ही जनता के बीच में उन्होंने काम किया। अभी भी आप देखिएगा एक वीडियो वायरल हो रहा है, ऑडियो, जिसमें उन्होंने के, एक केदार गुप्ता जी जो यहाँ के विधायक थे पूर्व, वो एक दो व्यक्ति को ठोक के गाड़ी से एक्सीडेंट करके भाग गए और वहाँ पे उन्होंने बात किया तो उनसे उलझ गए। तो आप बताइए कि एक तरफ वो जनप्रतिनिधि हैं जो अपनी गाड़ी से लोगों को कुचल के भाग जाना, और एक तरफ वो युवा है जो उस चीज़ के लिए उनको इलाज कराएं और उसके लिए उनको विधायक को बोले तो विधायक का कहना था कि हम आपको ठीक कर देंगे। ये अभी का नहीं घटना है, ये एक दो महीना पहले का घटना है। तो अब बताइए कि इस तरीके से एक तरफ मारने वाला लोग है, एक तरफ बचाने वाला है। तो मुझे लगता है कि मुजफ्फरपुर के जनता को और खासकर कुढ़नी के जनता निर्णय लेंगे, वीआईपी पार्टी के पक्ष में निर्णय लेंगे।
तो आपने सुना कि वीआईपी के जो सुप्रीमो हैं मुकेश सहनी, उन्होंने क्या कुछ कहा है। इसे आप वीडियो में बने रहिए, मुजफ्फरपुर वाव देख रहे हैं।
ये एशियन पेंट्स का जी एक्स नाइनटीन इन्हें वाह कॉन्ट्रैक्टर बनाता है।
कुछ भी इससे बच ना पाए, कोना कोना ये सजाए।
वाह कॉन्ट्रैक्टर, वाह कॉन्ट्रैक्टर।
टाइम भी देखो कम लगाए, घर की शान बढ़ती जाए।
वाह कॉन्ट्रैक्टर, वाह कॉन्ट्रैक्टर।
बस फिनिश नहीं, मशीन फिनिश कहिए जनाब।
क्या बात है कॉन्ट्रैक्टर साहब?
कॉन्ट्रैक्टर नहीं।
एशियन पेंट्स का GX19 अब हर कॉन्ट्रैक्टर होगा।